आज हम बनायेंगे पनीर रोल, आप सब को सास्री पाल जे, सबसे पहले हमी काटे का पेड़ा लेंगे, आटा नॉर्मर ही जो हम घर पर रोटी बनाने के लिए लेते हैं, वही है, पहले से हम रोटी की तरह बेल लेंगे, उस पर हम देसी घी लगाएंगे और सुका आटा इस कर डालेंगे कि इसी तरह हम दूसरी तरह भी घी लगाएंगे उसके अपर सुखाटा डालेंगे कि इस तरह हम इसे फोर्ड कर देंगे कि इसी तरह हम इसे गौल पेड़ा कर लेंगे और उसे बेल लेंगे उसुखाटा लगाकर बेल लेंगे कि इस तरह हम इसे बेल के रख देंगे एक बोल लीजिए उसमें सरसु का तेल डालिए सरसु के तेल को हमने घरम करकर ठंडा कर लिया था इसमें हम कश्मीरी मिर्च डालेंगे और इसे मिक्स कर दीजिए इसमें हम काला नम्क डालेंगे और लाल मिर्च डालेंगे और करमसाला डालेंगे और अधर गलसं की पेस्ट डालेंगे अब यह से हम अच्छी तरह मिक्स कर देंगे अब इसमें हम दही डालेंगे दही जो हमने डाला है इसे हमने पहले कपड़े में बांध कर रख दिया था एक गंटे के लिए अब इसमें हम पनीर डालेंगे पनीर को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे पैन में हम पहले ही सरसू का तेल गरम कर लेंगे फिर उसमें पनीर डाल देंगे पनीर को हम गोल्डन ब्रॉन कर लेंगे झाल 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 जब पनीर दोनों तरफ से ब्रौन हो जाएगा तो इसमें हम लच्छेदार प्याज और शिमला मर्च और टरमाटर डालेंगे अब इसमें हम लाल मर्च और नमक डालेंगे पनीर को तेज यहस पर पाच मिड़ के लिए पका लीजिए पनीर को गया से उतार कर इसमें हम निबू का रस डालेंगे और धनिया डालेंगे तब इको गरम कीजिए उस पर देसी की लगाकर जो रोटी बेली थी उसे पका लेंगे झालेंगे रोटी के दोनों तरफ से हम देशी घी लगाएंगे अब हम रोल बनाएंगे रोटी के ओपर हम सबजी डालेंगे पनीर की इसके ओपर हम लच्छेदार प्याज टमाडर और शिमला मर्च और सॉस डाल कर इसका रोल बना लेंगे इस तरह हम पनीर का रोल बना लेंगे बाकी भी आपको अगर रेस्पी अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले सब्सक्ठाइ स्बीजें ना ले मשत करना लेदार माम कर संदान ले रेसे कर सक्क्राइक Find दиваем कर भी से कि अले कर रेके जचिजा रेसे ओभिए